Hello everyone, welcome back to join this session. आज का सेशन इस सीरीज़ का थर्ड नंबर का सेशन है। इसके पहले हमने दो सेशन कवर कर लिए हैं जिसमें टॉप टेन टेन mcq हमने कवर किए हैं, काफ़ी एक्सप्लेन करके, काफ़ी ज़्यादा नॉलेजेबल सेशन है। वैसे ही ये थर्ड सेशन भी होने वाला है, इसमें भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही सिलेक्ट किए गए हैं और इसका व्याख्या यानी कि एक्सप्लेनेशन ऐसा होने वाला है कि आपके टेन क्वेश्चन में अबाउट थर्टी क्वेश्चन कवर होंगे, ठीक है। और देखिए ये आपके किसी भी एग्ज़ाम के लिए हेल्पफुल होगा, चाहे वो एसएससी जीडी से लेके आपके upsc तक के किसी भी स्तर के एग्ज़ाम में आपको हेल्प करने वाला है, प्रिलिमिनरी एग्ज़ाम में, ठीक है। यहाँ पे फैक्ट, कॉन्सेप्ट सारी चीज़ें डिस्कस होंगी क्वेश्चन के हिसाब से। तो चलिए देखते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा की किस समिति के सदस्य नहीं थे? ठीक है, आपको ये बताना है इस क्वेश्चन में कि किस समिति के सदस्य नहीं थे। प्रक्रिया के नियमों पर समिति, राष्ट्रीय ध्वज पर कार्यवाहक समिति, संचालन समिति, ऑर्डर ऑफ बिजनेस समिति। इसका सही जवाब क्या है? ऑर्डर ऑफ बिजनेस समिति। वो प्रक्रिया के नियमों पर जो समिति गठित हुई थी उसके भी थे। राष्ट्रीय ध्वज पर कार्यवाहक समिति जो गठित हुई थी उसके भी अध्यक्ष थे। संचालन समिति के भी अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। और उनकी विशेषता क्या है, वो कहाँ से बिलोंग करते थे? वो बिलोंग करते थे बिहार से, ठीक है। और वो एक ऐसे एकमात्र राष्ट्रपति हैं जिन्हें दो बार राष्ट्रपति बनने का अवसर मिला, ठीक है। और इनके विषय में क्या विशेषता है, इनको जब 1946 में ना, जब सेंट्रल गवर्नमेंट का गठन हुआ था तो उनको कृषि मंत्री के रूप में भी चुना गया था, ठीक है। चलिए इतनी इन्फॉर्मेशन के साथ अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 पढ़िए। अन्य पहलुओं के बीच प्रशासनिक सुधारों पर अपनी रिपोर्ट में वीरप्पा मोइली कमीशन द्वारा, कौन से कमीशन? वीरप्पा मोइली कमीशन द्वारा निम्नलिखित में से किन अनुच्छेदों का सुझाव दिया गया था, बताइए। वीरप्पा मोइली कमीशन पहले ही बता दूं सेकेंड एआरसी से रिलेटेड है, यानी कि जो द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग का गठन हुआ था उससे रिलेटेड है वीरप्पा मोइली जी, ठीक है। अब आपको बताना है कि किन किन अनुच्छेदों से रिलेटेड उन्होंने सुझाव दिया था, ठीक है। तो इसमें देखिए अनुच्छेद 310 और 311 सही जवाब है, क्योंकि थोड़ा सा टफ क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसका सही जवाब क्या है? 310 और 311, ठीक है। 310 में क्या है, 311 में क्या है, बताइए। इसके विषय में थोड़ा सा जानकारी अगर हम इकट्ठा करें, ठीक है, तो 310 किसके विषय में बात करता है? जो भी यूनियन या सेंट्रल गवर्नमेंट, यूनियन बोल रहे हैं, स्टेट बोल रहे हैं, ठीक है, इन गवर्नमेंट के पोस्ट पे जो भी होता है ना, उनका जो कार्यकाल होता है, ठीक है, उससे रिलेटेड बात करता है। कौन? अनुच्छेद 310। और इसके जस्ट अपोजिट जो 311 है वो बात करता है। अब सोच लीजिए क्या बात करता है। जैसे नागरिक क्षमताओं में भारत सरकार के अधीन जो भी कार्यरत व्यक्ति हैं उनको पद से हटाने या पद का जो वैल्यू है उसके घटाने के बारे में जो वर्णन है, होता है ना डिमोशन, तो उससे रिलेटेड जो प्रावधान है वो 311 में है। किसमें? 311 में। क्षमताओं में किसके आधार पे? नागरिक क्षमताओं के आधार पे उनका जो मतलब कार्यरत पद है उससे हटा दिया गया या फिर उसकी प्रोन्नति की गई या फिर उसे घटा दिया गया, इसका चर्चा किसमें है? 311 में। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने आ गया है। अच्छा ठीक है, इसके विषय में थोड़ा सा और जानकारी हम इकट्ठा करें अगर, किसके बारे में? वीरप्पा मोइली और सेकेंड एआरसी के बारे में, सेकेंड एआरसी के बारे में या वीरप्पा मोइली कमीशन के बारे में। तो सेकेंड एआरसी क्या है? एडमिनिस्ट्रे-, एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन, जिसको हम हिंदी में प्रशासनिक सुधार आयोग बोलते हैं। क्या बोलते हैं? प्रशासनिक सुधार आयोग। इसका गठन कब हुआ था अगर क्वेश्चन पूछे तो गठन इसका हुआ था इकतीस अगस्त, 31 अगस्त 2005 को। ठीक है, और इसके चेयरमैन कौन थे? वीरप्पा मोइली। ठीक है, सेकेंड एआरसी के अध्यक्ष कौन थे? वीरप्पा मोइली। ठीक है, और इसमें मतलब कौन-कौन मेंबर थे अगर ऐसा कोई क्वेश्चन बने, ठीक है, तो इसमें वी रामचंद्रन थे, डॉक्टर ए पी मुखर्जी थे, डॉक्टर ए एच कालोरे थे, जयप्रकाश नारायण जी थे, विनीता राय जी थी। ठीक है, तो ये सब क्या थे? इसके सदस्य थे। ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। इसमें एक चीज़ और भी है, 1 अप्रैल 2009 को इन्होंने क्या किया था? इस्तीफा दे दिया था। ठीक है, और इसकी अध्यक्षता किसने संभाली? वी रामचंद्रन ने। ठीक है, तो ठीक है, और 1 सितंबर 2007 से, अ, जयप्रकाश जी ने इसको इस्तीफा दे दिया था। सेकेंड एआरसी जो सेकेंड कमीशन गठित हुआ था, किससे रिलेटेड? प्रशासनिक सुधारों से संबंधित। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित करों में से कौन सा राज्य सरकार द्वारा लगाया जाता है? बताइए। धन कर, स्टेट ड्यूटी, निगम कर, मनोरंजन कर। इसका सही जवाब क्या है? मनोरंजन कर। ठीक है, बाकी कौन लगाता है? सेंट्रल गवर्नमेंट। धन कर, स्टेट ड्यूटी, निगम कर, ये सारी चीज़ें किसके अंतर्गत आती हैं? सेंट्रल गवर्नमेंट के। चलिए कुछ टैक्सेज हम जान लेते हैं जो सेंट्रल गवर्नमेंट लगाती है और कुछ जो स्टेट गवर्नमेंट। यहाँ पे हम डाल देते हैं सेंट्रल सेंट्रल गवर्नमेंट की टैक्स सीजीटी और स्टेट गवर्नमेंट की टैक्स। इससे क्या होगा ना, आप थोड़ा सा कुछ बढ़िया सीख पाओगे, थोड़ा सा आपको याद रहेगा, ठीक है। Central government tax, state government tax. अगर हम बात करें सेंट्रल गवर्नमेंट के अंतर्गत तो एक होता है क्या, उत्पादन शुल्क, जिसको एक्साइज ड्यूटी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? उत्पादन शुल्क, उसको इंग्लिश में बोलते हैं, मैं यहाँ पे उत्पादन लिख दे रहा हूँ, ठीक है, उत्पादन शुल्क, ओके। ये लगाती है कौन? Central government. सेंट्रल गवर्नमेंट और कारपोरेट टैक्स का नाम सुना होगा, जिसको हम बोलते हैं निगम कर, ठीक है, क्या बोलते हैं? निगम कर, उसको इंग्लिश में बोलते हैं कारपोरेट टैक्स। कौन लगाती है? Central government. उसके बाद जो गिफ्ट टैक्स होता है, है ना, उपहार कर, उसको कौन लगाता है? सेंट्रल गवर्नमेंट, उपहार कर, ठीक है। उसके बाद संपत्ति कर, जो प्रॉपर्टी टैक्स होता है, वो भी कौन लगाता है? वो भी लगाती है सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है। ये कुछ प्रमुख करें हैं जो सेंट्रल गवर्नमेंट लगाती है। उसके बाद अगर हम देखें स्टेट गवर्नमेंट के, ठीक है, तो स्टेट गवर्नमेंट को यहाँ पे देखिए एक सीमा आपने सुना होगा, ठीक है, कि मतलब सीमा कर भी लगता है, ठीक है। तो सीमा कर भी कौन लगाता है? सेंट्रल गवर्नमेंट, क्योंकि ये स्टेट का मैटर तो है नहीं, ठीक है। तो सीमा कर भी लगाता है कौन? सेंट्रल गवर्नमेंट, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। अब आते हैं हम स्टेट गवर्नमेंट पे, तो जो भू राजस्व कर लगता है ना, land revenue tax, land revenue tax, ये कौन लगाता है? ये लगाता है स्टेट गवर्नमेंट। उसके बाद जो सेल टैक्स होता है, सेल टैक्स, ठीक है, वो लगाता है स्टेट गवर्नमेंट, जिसको बिक्री कर बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद जो इंटरटेनमेंट टैक्स होता है, मनोरंजन कर, वो भी लगाता है कौन? State government. स्टाम्प जो आप लोगों के किसी भी कोई भी फाइल को जब आप प्रमाणित कराते हैं तो उस पर स्टाम्प लगता है, तो उस पर भी टैक्स लगता है, तो स्टाम्प टैक्स भी कौन लगाता है? स्टेट गवर्नमेंट, ठीक है। तो ठीक है, इतनी सारी इन्फॉर्मेशन। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन पढ़िए ध्यान से, क्या है? निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? बाकी तो इसमें तीन गलत होंगे, एक सही होगा। मैं स्टेटमेंट पढ़ता हूँ। केवल राष्ट्रपति ही मृत्युदंड से दंडित व्यक्ति को मार्शल लॉ के तहत दंडित व्यक्ति को माफ कर सकता है, ठीक है, केवल राष्ट्रपति। बी पढ़िए क्या है, राष्ट्रपति और राज्यपाल दोनों मृत्युदंड से दंडित व्यक्ति को मार्शल लॉ के तहत दंडित व्यक्ति को माफ कर सकते हैं। राष्ट्रपति मृत्युदंड से सम्मानित व्यक्ति को क्षमा दे सकते हैं। गवर्नर मार्शल लॉ के तहत दंडित व्यक्ति को माफ कर सकते हैं। इसका सही स्टेटमेंट क्या है? इसमें दिया D all of the above. इसका सही आंसर क्या होगा बताइए? इसका सही आंसर होगा ईमानदारी से ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। केवल राष्ट्रपति के पास ही है पावर, पार्डन पावर, जिसके अंतर्गत वो अगर किसी का मार्शल लॉ हुआ है, कोर्ट मार्शल हुआ है, ठीक है, और उसको मृत्यु दंड मिला हुआ है, तो केवल राष्ट्रपति ही उसको माफ़ कर सकता है। ये पावर गवर्नर के हाथ में नहीं आती, ठीक है, ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। और जो पार्डन पावर है प्रेसिडेंट का, वो अनुच्छेद बहत्तर के अंतर्गत संविधान में लिखित है, ठीक है, ये चीज़ आपको और अच्छे से पता होना चाहिए, ठीक है। अगर पार्डन्स की भी बात करें ना, तो इसके भी टाइप होते हैं। एक होता है फुल पार्डन, एक होता है पार्शियल, एक होता है एब्सोल्यूट, एक होता है कंडीशनल। चार प्रकार के पार्डन्स पावर भी होते हैं, ठीक है। लेकिन अगर हम स्पेशली क्षमादान की बात करें तो इनके स्पेशली कितने प्रकार हैं बताइए। अगर स्पेशली बात करें तो ये पांच प्रकार हैं राष्ट्रपति की जो क्षमादान शक्ति है। देखिए पार्डन में जीवन दान है ना, और जीवन दान में भी चार प्रकार थे, कौन कौन से? फुल, पार्शियल, एब्सोल्यूट और कंडीशनल। लेकिन अगर हम बात करें कि क्षमादान की शक्ति, मृत्युदंड की क्षमादान नहीं, केवल क्षमादान की शक्ति, तो वो कितने प्रकार की होती हैं? वो होती हैं पांच प्रकार की। वो जान लेना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और वो किसके अंतर्गत हैं, किस आर्टिकल के अंतर्गत? वो भी हैं बावन के ही, सॉरी बहत्तर के ही अंतर्गत, ठीक है। तो इसके विषय में हम थोड़ा सा जान लेते हैं और ये काम आएगा, ठीक है। वन बाय वन हम जानेंगे। पहला हम यहाँ पे जानते हैं किसके बारे में, कम्यूटेशन, जिसको हिंदी में बोलते हैं हम लघुकरण। मैं इंग्लिश में लिख रहा हूँ, हिंदी बोल रहा हूँ। क्या है? कम्यूटेशन, ठीक है। अब कम्यूटेशन को समझेंगे, यहाँ पे लिखेंगे नहीं क्या होता है। जैसे सज़ा की जो प्रकृति होती है उसमें बदलाव आता है, ठीक है। जैसे किसी को मृत्युदंड का कठोर सज़ा मिला हुआ है, है ना, तो उसको हम कारावास में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो लघुकरण यानी कम्यूटेशन में ये होता है। कम्यूटेशन मीन्स होता है लघुकरण। लघुकरण में क्या होता है, अगर किसी को मृत्युदंड मिला हुआ है तो उसको कठोर कारावास में कन्वर्ट किया जा सकता है, इसे बोलते हैं कम्यूटेशन, ठीक है। दूसरा हम जानते हैं, दूसरा क्या है, रेमिशन या रिमिशन, ठीक है। इसमें क्या होता है, इसको बोलते हैं परिहार। क्या बोलते हैं? परिहार। अब इसका क्या मतलब है, जैसे अगर सज़ा की अवधि को बदला जाए, जैसे दो वर्ष का कोई कठोर कारावास था उसको एक वर्ष में कन्वर्ट कर दिया गया, ठीक है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, रिमिशन या परिहार, ठीक है। तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। एक होता है तीसरा क्या होता है, रिस्पाइट।
R E S P I T E, इसको हम हिंदी में क्या बोलते हैं? विराम। क्या बोलते हैं? विराम। अभी हम क्विक रिवीजन कर लेंगे, पहले जान लीजिए। जैसे कोई विशेष परिस्थिति है, जैसे कोई वुमेन प्रेग्नेंट हो जाती है ना, तो उसको सज़ा मिला हुआ है, वो ऑलरेडी प्रेग्नेंट है, तो ऐसी स्थितियों में रिस्पाइट ज़्यादा डिमांडेड होता है, ठीक है। उसमें शारीरिक अपंगता भी हो सकता है, ठीक है। तो ऐसी स्थितियों में क्या होता है, सज़ा को कम कर दिया जाता है। जो भी सज़ा मिला हुआ है तो सज़ा कम कर दी जाती है, रिस्पाइट कर दी जाती है, उसको विराम दे दिया जाता है, ठीक है। तो इसमें शारीरिक अपंगता होता है, महिलाओं की गर्भावस्था धारण करने की जो स्थिति होती है, है ना, तो ये रिस्पाइट के अंतर्गत उन्हें क्षमादान मिल जाती है। अगर बात करें हम चौथा, तीन तो हमने देख लिया, चौथा क्या है? रिप्राइव, यानी कि प्रविलंबन, ठीक है। क्या है? रिप्रीव, और इसका मतलब क्या है? प्रविलंबन। और ये होता क्या है, अगर किसी को दंड जैसे कुछ समय के लिए टालने की प्रक्रिया देखा जाए, ठीक है, जैसे फांसी मिला हुआ है और उसको कुछ समय के लिए टाला जाए तो उसको बोलते हैं प्रविलंबन, ठीक है। फांसी की सज़ा नहीं चेंज हो रही है, बस उसका थोड़ा सा डेट आगे एक्सटेंड हो रहा है, तो उसको हम बोलते हैं क्या? प्रविलंबन, ठीक है, और इंग्लिश में रिप्रीव। उसके बाद क्या है? पार्डन, तो आप लोग जानते ही हैं, है ना। पार्डन आप लोग जानते हैं, ये भी चार प्रकार का होता है, फुल, पार्शियल, और उसके बाद एब्सोल्यूट, और एक क्या होता है? कंसोलिडेस, कंसोलिडेटेड या फिर ऐसे कंडीशनल, सॉरी कंडीशनल होता है, ठीक है। तो पार्डन में क्या है, पूर्णतः माफ़ कर दिया जाता है, मतलब इसमें कोई मतलब तकनीकी मतलब देख के, और जैसे किसी भी प्रकार से कोई अपराध हुआ है और राष्ट्रपति को ऐसा लगता है कि क्षमादान दे जान दे देना चाहिए, ठीक है, तो ऐसे उनको मिल जाती है छुट्टी, जैसे उन्होंने कभी अपराध किया ही ना हो, ठीक है, तो उसको हम बोलते हैं पार्डन, ठीक है। और ऐसी ही कुछ शक्तियाँ मतलब किसके पास है, जैसे ये बात हो गई राष्ट्रपति की, लेकिन ऐसे ही कुछ शक्तियाँ गवर्नर के पास भी हैं जो अनुच्छेद 161 के अंतर्गत मिली हुई हैं, लेकिन उसको कोर्ट मार्शल वगैरह से मतलब छुट्टी देने का वो कुछ नहीं है, ठीक है। और मृत्युदंड भी देने का मतलब जैसे किसी को मृत्युदंड मिला हुआ है तो उसको माफ़ नहीं कर सकते, ठीक है, गवर्नर। तो ये सारी चीज़ें हैं। और, और क्या है इनके अंतर्गत जो मतलब अधिकार हैं क्षमादान के, वो किसी मृत्युदंड को क्या कर सकते हैं, निलंबित कर सकते हैं, ठीक है, दंड अवधि को कम करना, दंड का स्वरूप बदलना, ये सब कर सकते हैं, लेकिन उसे हमेशा के लिए ख़त्म नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन देखिए ध्यान से, निम्नलिखित में क्या ब्रिटिश काल की विरासत है, बताइए। भारतीय समाज सेवा की स्थापना, सात्विक प्रणाली, स्थानीय स्वशासन, उपरोक्त सभी। इसका सही जवाब क्या होगा बताइए। इसका सही जवाब है ऑल ऑफ द एबव. क्यों? क्योंकि भारतीय समाज में जो सेवा की स्थापना है वो किससे रिलेटेड है? अंग्रेजों से। अगर हम सात्विक प्रणाली यानी कि किसे सेक्रेटरिएट सिस्टम की बात करें तो अठारह सौ अंठावन में, ठीक है, वायसराय का पोस्ट आया था भारत में, ठीक है। और पहले क्या होता था, पहले यहाँ पे कंपनी रूल करती थी, उसके सामने जाके नतमस्तक होके जो भी नियम कानून के सामने घुटने टेकने थे। इसके बाद से क्या हुआ, जब वायसराय का पोस्ट आया और फिर ये सचिव प्रणाली स्थापित हुई तो लोगों को व्हाइट हाउस जो ब्रिटिश में था ना, लंदन में, ठीक है, तो वहाँ पे जाके ये सारी चीज़ें जैसे कोई रीट देना या फिर कोई I P P I L file करना या फिर किसी भी प्रकार का रिकमेंडेशन, तो डायरेक्टली अब वहाँ से बातें होने लगी थी, ठीक है। और इसी समय से क्या बोलते हैं, औपनिवेशिक काल स्टार्ट हुआ था ब्रिटिश के अंतर्गत, ठीक है। कौन सा काल? औपनिवेशिक, ठीक है। एक होता है इम्पीरियलिज्म, है ना, और एक होता है कम्युनलिज्म, ठीक है, तो पता होना चाहिए। और स्थानीय स्वशासन की बात की जाए तो ये भी इन्हीं लोगों का देन था। अब स्थानीय स्वशासन का जो फादर है कौन है? लॉर्ड रिपन, अगर आपको याद आ रहे हो, ठीक है। लॉर्ड रिपन को क्या बोलते हैं? स्थानीय स्वशासन के जनक, ठीक है। और ये स्टार्ट कब हुआ था? अठारह सौ बयासी से, ठीक है। तो ये भी आपको पता होना चाहिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, पांडिचेरी न्याय क्षेत्र किस न्यायालय के अंतर्गत आता है? सिंपल सा क्वेश्चन है। मद्रास उच्च न्यायालय, केरल उच्च न्यायालय, आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय, कर्नाटक उच्च न्यायालय। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, मद्रास उच्च न्यायालय के अंतर्गत आता है पांडिचेरी न्याय क्षेत्र, ठीक है। तो पांडिचेरी का ज्यूरिडिक्शन मद्रास का हाईकोर्ट ही देखता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन देखिए, किस राज्य ने भारत की पहली मुकदमा नियंत्रित जनजातीय पंचायत शुरू की? बताइए। कर्नाटक, मध्य प्रदेश, केरल, तमिलनाडु। क्वेश्चन देखिए ध्यान से, मुकदमा नियंत्रित जनजातीय पंचायत शुरू की, ठीक है, तो वो है केरल, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट। आपको ये बताना है जो दिया गया है उसमें भारत सरकार की समेकित निधि से राज्यों को सहायता जो प्रदान की जाती है, है ना, तो केंद्र सरकार की सिफारिशें करता है, कौन करता है, ठीक है। जैसे स्टेट गवर्नमेंट को क्या चाहिए, स्टेट गवर्नमेंट को चाहिए पैसा, ठीक है, किससे? सेंट्रल गवर्नमेंट से, ठीक है। अब इनके बीच में एक बिचौलिया होगा जो बात करेगा पैसे के लिए, ठीक है, वो कौन होता है, वही क्वेश्चन मार्क है, ठीक है।
तो वो है नीति आयोग, सार्वजनिक लेखा समिति, वित्त आयोग, नन ऑफ the above. इसका सही जवाब क्या है? वित्त आयोग। ठीक है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए, वित्त आयोग इसके बारे में बात करता है। ठीक है, और अगर पूछा जाए कि किस अनुच्छेद में ये बातें कही गई हैं, ठीक है, कि जो कुछ भी है राज्य और केंद्र के बीच में जो लेन देन की बातें, ठीक है, तो वो किस अनुच्छेद के अंतर्गत आती हैं? वो बोलते हैं ना सेंट्रल और स्टेट के बीच में वित्तीय संबंध, तो वो है आर्टिकल दो सौ बावन। ठीक है, सेंट्रल और स्टेट के बीच में जो वित्तीय संबंध है दो सौ बावन के अंतर्गत आते हैं। और इससे रिलेटेड एक इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन कि पहली बार वित्त आयोग का जो स्थापना हुआ था फर्स्ट टाइम, तो कब हुआ था? बाईस नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन को। कब? बाईस नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन। कब बताइए? बाईस नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन। चलिए इसमें और आगे देखना है या आगे बढ़ें? इसमें एक चीज़ और भी याद रखिएगा, स्थापना वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन जैसे था, ठीक है, वैसे ही एक चीज़ और याद रखिएगा कि जो पहले अध्यक्ष थे वो केसी नियोगी जी थे। कौन थे? केसी नियोगी। ठीक है, तो ये भी आपको याद रहे, फर्स्ट वित्त आयोग के अध्यक्ष केसी नियोगी जी थे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला क्वेश्चन। आपसे क्वेश्चन है अभी जो दो हज़ार पंद्रह के जो वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं, ठीक है, वो कौन है? सॉरी पंद्रह के नहीं, दो हज़ार पंद्रह के नहीं, फिफ्टींथ के बताइए। दो हज़ार पंद्रह का क्या ही करेंगे, पूछेगा ही नहीं। तो फिफ्टींथ जो फाइनेंस कमीशन के अध्यक्ष हैं वो कौन है? अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में कौन सी भाषा भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची के अंतर्गत आती है? बताइए। भोजपुरी, मिजो, राजस्थानी, डोगरी। इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब होगा option number D, Dogri. Bhojpuri नहीं आती है, मिजो नहीं आती है, राजस्थानी नहीं आती है। ठीक है, तो भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची के अंतर्गत आती है वो है डोगरी। ठीक है, अब डोगरी आया है तो हम थोड़ा सा देख लेते हैं ना, भाषाओं से संबंधित जो संशोधन हुए हैं, कौन सी भाषाएँ इंक्लूड हुई हैं, वहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, तो उनको हम देख लेते हैं। ठीक है, देखिए इनिशियल स्टेज में जब मतलब बना था constitution, तो मतलब इसमें टोटल जैसे जो भी अनुसूची थी, ठीक है, उसमें टोटल कितनी भाषाएँ थीं? इसको अगर क्वेश्चन पूछे कि किस अनुसूची में भाषाओं का जिक्र है, तो आठवीं अनुसूची में। ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। कौवे अनुसूची में, यहाँ पे मैं शेड्यूल लिख दे रहा हूँ, शेड्यूल एट में, ठीक है। और अगर बात की जाए, ठीक है, कि अभी वर्तमान में, पहले तो आठ अनुसूची जब थी तो उसमें चौदह भाषाएं इनिशियल स्टेज पे ऐड हुई थी, लेकिन अगर वर्तमान की बात करें, वर्तमान प्रेजेंट की, तो कितनी भाषाएं हो चुकी हैं बताइए? अभी तो ट्वेंटी टू के लगभग हो चुकी हैं, है ना। अब चौदह में जो आपका इंक्रीमेंट हुआ है कितने का, आठ का, तो आठ भाषाएं कहाँ कहाँ से ऐड हुई हैं बताइए, कहाँ कहाँ से ऐड हुई हैं? देखिए फर्स्ट अमेंडमेंट हुआ भाषाओं से रिलेटेड कब, उन्नीस सौ सड़सठ में, ठीक है, ट्वेंटी फर्स्ट constitution अमेंडमेंट, ठीक है, कब हुआ, उन्नीस सौ सड़सठ में। अब इसमें कौन सी भाषा ऐड की गई, भाषा को मैं यहाँ पे लिखूँ क्या, सिंधी। कौन सी भाषा, सिंधी, ठीक है। उसके बाद सेकेंड कॉन्स्टि मतलब इससे रिलेटेड सेकेंड, यानी कि टोटल अगर बात करें constitution अमेंडमेंट की, ठीक है, तो इकहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ, सेवेंटी फर्स्ट, ठीक है, कब हुआ, उन्नीस सौ बानवे में। अब उन्नीस सौ बानवे में जब ये ऐड हुआ, हुआ संशोधन, तो कौन कौन सी भाषाएं ऐड हुई, कोंकणी भाषा, मणिपुरी भाषा, नेपाली भाषा। कौन कौन, कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली, ठीक है, ये भाषाएं ऐड हुई। उल्टा देखिए तो नमक ऐड हुआ seventy first constitution seventy first constitution amendment उन्नीस सौ बानवे में, किसमें, भाषा में। अगर हम लास्ट अमेंडमेंट की बात करें भाषाओं से रिलेटेड, तो बानवा संविधान संशोधन हुआ, कौन सा, नाइन्टी टू। कब हुआ, दो हज़ार तीन में। कब हुआ, दो हज़ार तीन में, ठीक है। दो हज़ार तीन में जब हुआ तो इसमें कौन कौन सी भाषाएं ऐड हुई, बोडो भाषा, डोगरी, बोडो को मैं लिखता हूँ बी, डोगरी को लिखता हूँ डी, ठीक है, और क्या, मैथिली को लिखता हूँ एम, उसके बाद संथाली को लिखता हूँ एस। अब देखिए ये चार हो गए, यहाँ पे नमक में तीन हो गए और यहाँ पे एक हो गया सिंधी, आठ भाषाएं टोटल हो गई, ठीक है। तो इसको क्विक देख लेते हैं। देखिए twenty first constitution twenty first constitution amendment जो हुआ उन्नीस सौ सड़सठ में, उसमें कौन सी भाषा जुड़ी, सिंधी। उसके बाद सेवेंटी फर्स्ट constitution अमेंडमेंट उन्नीस सौ बानवे जब हुआ तो उसमें क्या जुड़ा, नमक, नेपाली, मणिपुरी और कोंकणी, ठीक है। उसके बाद नाइन्टी सेकेंड constitution अमेंडमेंट दो हज़ार तीन में हुआ तो कौन कौन सी भाषा जुड़ी बताइए, Bodo, Dogri, Maithili, Santhali, B D M S, ठीक है, बी डी एम एस, नमक, सिंधी।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 280 किससे संबंधित है? क्वेश्चन मार्क। वित्त आयोग, परिसीमन आयोग, चुनाव आयोग, वित्त आयोग। सॉरी, पहला है विधि आयोग, मैं वित्त आयोग पढ़ रहा था। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, किससे रिलेटेड है? विधि आयोग से, ठीक है। तो अनुच्छेद 280 वित्त आयोग से संबंधित है, ठीक है। अगर वर्तमान वित्त आयोग के अध्यक्ष की बात की जाए तो कौन है? पंद्रहवें वित्त आयोग अध्यक्ष श्री एन के सिंह, ठीक है, एन के सिंह, ठीक है। कब तक रहेंगे? 26 तक, 2026 तक, ठीक है। और ये क्या करते हैं, अपनी जो रिपोर्ट बनाते हैं राष्ट्रपति को ही सौंपते हैं, ठीक है। तो हमने देख लिया इतना सारा। अब आप बताएंगे विधि आयोग के बारे में, परिसीमन आयोग के बारे में और चुनाव आयोग के बारे में, ठीक है। कमेंट सेक्शन में जो कुछ भी आपको पता है इन तीनों के बारे में आप बताइएगा, ठीक है। सेशन को यहीं पे कंप्लीट करते हैं। अगर सेशन पसंद आए तो सेशन लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिए। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो, टेक केयर, पढ़ते रहिए, मोटिवेटेड रहिए। <laughs> बाय बाय।